जब से होरी के घर में गाय आ गई थी, घर का श्री ही कुछ और हो गई है। धनिया का घमंड तो उसके संभाल से बाहर हो जाता है। जब देखो गाय की चर्चा। भूसा छिज गया था, ऊख में थोड़ी सी चरी बो दी गई थी, उसी की कट्टी काट कर जानवरों को खिलाना पड़ता था। आंखें आकाश की ओर लगी रहती थी कि कब पानी बरसे और घास निकले। आधा आषाढ़ बीत गया और वर्षा ना हुई। सहसा एक दिन बादल उठे और आषाढ़ का एक दौगड़ा गिरा। किसान खरीफ बोने के लिए हल ले लेकर निकले कि राय साहब के कारकुन ने कहला भेजा, जब तक बाकी न चुक जाएगी खेती को खेत में ना खेत में हल ना ले जाने दिया जाएगा, किसी को खेत में हल ले जाने नहीं दिया जाएगा। किसानों पर जैसे वज्र वज्रपात हो गया और कभी तो इतनी कड़ाई ना होती थी, अब की यह कैसा हुक्म, कोई गांव छोड़कर भागा थोड़ा ही जाता है। अगर खेतों में हल ना चले तो रुपए कहाँ से आ जाएंगे, निकालेंगे को तो खेत से ही। सब मिलकर कारकुन के पास जाकर रोए। कारकुन का नाम था पंडित गोसेराम। आदमी बुरे ना थे, मगर मालिक का हुक्म था, उसे कैसे टालें। अभी उस दिन राय साहब ने कैसी दया और धर्म की बातें की थी और आज असामियों पर यह जुल्म। होरी मालिक के पास जाने को तैयार हुआ, लेकिन फिर सोचा, उन्होंने कारकुन को एक बार जो हुक्म दे दिया उसे क्यों टालने लगे, वह अगुआ बनकर क्यों बुरा बने। जब और कोई कुछ नहीं बोलता तो वही आग में क्यों कूदे, जो सबके सिर पड़ेगी वह भी झेल लेगा। किसानों में खलबली मची हुई थी। सभी गांव के महाजनों के पास रुपए के लिए दौड़े। गांव मगरू शाह की आजकल चढ़ी हुई थी। इस साल सन में उसे अच्छा फ़ायदा हुआ था। गेहूं और अलसी में भी उसे कुछ कम नहीं कमाया था। पंडित दाता दिन और दुलारी सहुआइन भी लेन देन करती थी। सबसे बड़े महाजन थे झुंगरी सिंह। वह शहर के एक बड़े महाजन के एजेंट थे। उनके नीचे कई आदमी थे जो आसपास के देहातों में घूम घूम कर लेन देन करते थे। उनके अतिरिक्त और भी कई छोटे मोटे महाजन थे जो दो आने रुपए ब्याज पर बिना लिखा पढ़ी के रुपए देते थे। गांव वालों को लेन देन का कुछ ऐसा शौक था, जिसके पास दस बीस रुपए जमा हो जाते वही महाजन बन बैठता था। इस समय होरी ने भी महाजनी की थी। एक एक समय होरी ने भी महाजनी की थी। उसी का यह प्रभाव था कि लोग अभी तक यही समझते थे कि होरी के पास दबे हुए रुपए हैं। आखिर वह धन गया कहाँ? बंटवारे में निकला नहीं। होरी ने कोई तीर्थ व्रत भो, भोज किया नहीं, गया तो गया कहाँ? जूते जाने पर भी उसके घट्टे बने रहते हैं।
किसी ने किसी देवता को सीधा किया, किसी ने किसी को, किसी ने आना रुपया ब्याज देना स्वीकार किया, किसी ने दो आना। होरी में आत्मसम्मान का सर्वथा लोप न हुआ था। जिन लोगों के रुपए उस पर बाकी थे उन उनके पास कौन मुंह लेकर जाए। झिंगुरी सिंह के सिवा उसे और कोई न सूझा। वह पक्का कागज लिखाते थे, नजराना अलग लेते थे, दस्तूरी अलग, स्टाम्प की लिखाई अलग। उस पर एक साल का ब्याज पेशगी काटकर रुपया ले देते थे। पच्चीस रुपये का कागज लिखा तो मुश्किल से सत्रह रुपये हाथ लगे। मगर इस गाढ़े समय में और क्या किया जाए, राय साहब की ज़बरदस्ती है, नहीं इस समय किसी के सामने क्यों हाथ फैलाना पड़ता। झिंगुरी सिंह बैठे दातून कर रहे थे। नाटे मोटे खलवाट, काले लंबी नाक और बड़ी बड़ी मूछों वाले आदमी थे, बिल्कुल विदूषक जैसे, और थे भी बड़े हंसोड़। इस गांव को अपनी ससुराल बनाकर मर्दों से साले या ससुर और औरतों से साली या सलहज का नाता जोड़ लिया था। रास्ते में लड़के उन्हें चिढ़ाते, पंडित जी पाल्लगी और झिंगुरी सिंह उन्हें चटपट आशीर्वाद देते, तुम्हारी आंखें फूटे, घुटना टूटे, मिर्गी आए, घर में आग लग जाए आदि। लड़के इस आशीर्वाद से कभी ना अगाते थे, मगर लेन देन के बड़े कठोर थे। सूद की एक पाई नहीं छोड़ते थे और वादे पर बिना रुपए लिए द्वार से ना टलते थे। होरी ने सलाम करके अपनी विपत्ति कथा सुनाई। झिंगुरी सिंह ने मुस्कुराकर कहा, वह सब पुराना रुपया क्या कर डाला? पुराने रुपए होते ठाकुर तो महाजनों से अपना गला ना छुड़ा लेता कि सूद भरते किसी को अच्छा लगता है। गड़े रुपए ना निकले, चाहे सूद कितना भी देना पड़े, तुम लोगों की यही नीति है। कहाँ के गड़े रुपए बाबू साहब, खाने को तो होता नहीं, लड़का जवान हो गया, ब्याह का कहीं ठिकाना नहीं, बड़ी लड़की भी ब्याहने जोग हो गई, रुपए होते तो किस दिन के लिए गाड़े रखते। झिंगुरी सिंह ने जब से उसके द्वार पर गाय देखी थी उस पर दांत लगाए हुए थे। गाय की डील डोल और गठन कह रहा था कि उसमें पाँच सेर से कम दूध नहीं है। मन में सोच लिया था होरी को किसी अदब में डालकर गाय को उड़ा लेना चाहिए। आज वह अवसर आ गया। बोले, अच्छा भाई, तुम्हारे पास कुछ नहीं है, अब राजी हुए, जितने रुपए चाहो ले जाओ, लेकिन तुम्हारे भले के लिए कहते हैं, कुछ गहने गांठे हो तो गिरवी रखकर रुपए ले लो, स्टाम्प लिखोगे तो सूद बढ़ेगा और झमेले में पड़ जाओगे। होरी ने कसम खाई कि वह घर में गहने के नाम कच्चा सूत भी नहीं है। धनिया के हाथों में कड़े हैं, वह भी गिलट के।
झिंगुरी सिंह ने सहानुभूति का रंग मुंह पर पोतकर कहा, तो एक बात करो, यह नई गाय जो लाए हो इसे हमारे हाथ बेच दो। सूद स्टाम्प सब झगड़ों से बच जाओ। चार आदमी जो दाम कहें वह हमसे ले लो। हम जानते हैं तुम अपने शौक से लाए हो और बेचना नहीं चाहते, लेकिन यह संकट तो टालना ही पड़ेगा। होरी पहले तो इतना इस प्रस्ताव पर हंसा, उस पर शांत मन से विचार भी ना करना चाहता था, लेकिन ठाकुर ने ऊंच नीच सुझाया, महाजनी के हटकंदों का ऐसा भीषण रूप दिखाया कि उसके मन में भी यह बात बैठ गई। ठाकुर ठीक ही तो कहते हैं, जब हाथ में रुपए आ जाएंगे गाय ले लेना। तीस रुपए का कागज़ लिखने पर कहीं पच्चीस रुपए मिलेंगे और तीन चार साल तक ना दिए गए तो पूरे सौ हो जाएंगे। पहले का अनुभव यही बताता था कि कर्ज वह मेहमान है जो एक बार आकर जाने का नाम नहीं लेता। बोला, मैं घर जाकर सबसे सलाह कर लूँ तो बताऊँ। सलाह नहीं करना है, उनसे कह देना है कि रुपए उधार लेने में अपनी बर्बादी के सिवा और कुछ नहीं है। मैं समझ रहा हूँ ठाकुर, अभी आके जवाब देता हूँ। लेकिन घर आकर उसने ज्यों ही प्रस्ताव किया कि कोहराम मच गया। धनिया तो कम चिल्लाई, दोनों लड़कियों ने तो दुनिया सर पर उठा ली। नहीं देते अपनी गाय, रुपए जहाँ से चाहे लाओ। सोना ने तो यह तक कह डाला था, इससे तो कहीं अच्छा है मुझे बेच डालो, गाय से कुछ बेसी ही मिल जाएगा। होरी असमंजस में पड़ गया। दोनों लड़कियां सचमुच गाय पर जान देती थी। रूपा तो उसके गले से लिपट जाती थी और बिना उसे खिलाए कौर मुंह में नहीं डालती थी। गाय कितने प्यार से उसका हाथ चाटती थी, कितनी स्नेह भरी आंखों से उसे देखती थी। उसका बछड़ा कितना सुंदर होगा। अभी से उसका नामकरण हो गया था मटरू। वह उसे अपने साथ लेकर सोएगी। इस गाय के पीछे दोनों बहनों में कई बार लड़ाइयाँ हो चुकी थी। सोना कहती थी मुझे ज़्यादा चाहती है, रूपा कहती थी मुझे। इसका निर्णय अभी तक न हो सका था और दोनों दावे कायम थे। मगर होरी ने आगा पीछे सुझाकर आके धनिया को किसी तरह राजी कर लिया। एक मित्र से गाय उधाकर ले लेकर बेच देना भी बहुत ही वैसी बात है, लेकिन विपत में तो आदमी का धर्म तक चला जाता है, यह कौन सी बड़ी बात है। ऐसा ना हो तो लोग विपत से इतना डरे क्यों। गोबर ने भी विशेष आपत्ति ना की। वह आजकल दूसरी ही धुन में मस्त था। यह तय किया था कि जब दोनों लड़कियां रात को सो जाएं तो गाय झिंगुरी सिंह के पास पहुंचा दी जाए।
दिन किसी तरह कट गया। सांझ हुई। दोनों लड़कियां आठ बजते बजते खा पीकर सो गईं। गोबर इस करुण दृश्य से भागकर कहीं चला गया था। वह गाय को जाते कैसे देख सकेगा, अपने आंसुओं को कैसे रोक सकेगा। होरी भी ऊपर से ही कठोर बना हुआ था, मन उसका चंचल था। ऐसा कोई माई का लाल नहीं जो इस वक्त उसे पच्चीस रुपये उधार दे दे, चाहे फिर पचास रुपये ही ले ले। वह गाय के सामने जाकर खड़ा हुआ तो उसे ऐसा जान पड़ा कि उसकी काली काली सजीव आंखों में आंसू भरे हुए हैं और वह कह रही है, क्या चार दिन में ही तुम्हारा मन मुझसे भर गया? तुमने तो वचन दिया था कि जीते जी इसे ना बेचूंगा। यही वचन था तुम्हारा? मैंने तो तुमसे कभी किसी बात का गिला नहीं किया। जो कुछ रूखा सूखा तुमने दिया वही खाकर संतुष्ट हो गई। बोलो। धनिया ने कहा, लड़कियां तो सो गई, अब इसे ले क्यों नहीं जाते? जब बेचना ही है तो अभी बेच दो। होरी ने कांपते स्वर में कहा, मेरा तो हाथ नहीं उठता धनिया, इसका मुंह नहीं देखती, रहने दो, रुपए सूद पर ले लूँगा, भगवान ने चाहा तो सब अदा हो जाएंगे। तीन तीन चार सौ होते ही क्या है, एक बार ऊख लग जाए। धनिया ने गर्व भरे प्रेम से उसकी ओर देखा। और क्या, इतनी तपस्या के बाद तो घर में गऊ आई, उसे भी बेच दो, लो कल रुपए। जैसे और सब चुकाए जाएंगे वैसे इसे भी चुका देंगे। भीतर बड़ी उमस हो रही थी, हवा बंद थी, एक पत्ती नहीं हिलती थी, बादल छाए हुए थे पर वर्षा के लक्षण न थे। होरी ने गाय को बाहर बांध दिया। धनिया ने टोका भी, कहाँ लिए जाते हो? पर होरी ने सुना नहीं, बोला, बाहर हवा में बांधे देता हूँ, आराम से रहेगी, उसमें भी तो जान है। गाय बांधकर वह अपने झमले भाई शोभा को देखने गया। शोभा को इधर कई महीने से दमे का आर्जा हो गया था। दवा दारू की जरूरत नहीं, खाने पीने का प्रबंध नहीं और काम करना पड़ता था। जी तोड़कर उसकी दशा दिन दिन बिगड़ती जाती थी। शोभा सहनशील आदमी था, लड़ाई झगड़े से कोसों भागने वाला, किसी की मतलब किसी से मतलब नहीं, अपने काम से काम। होरी उसे चाहता था और वह भी होरी का अदब करता था। दोनों में रुपए पैसे की बातें हो गईं। राय साहब का यह नया फरमान आलोचनाओं का केंद्र बना हुआ था। कोई ग्यारह बजते बजते होरी लौटा और भीतर जा रहा था। उसे भास हुआ जैसे गाय के पास कोई आदमी खड़ा है। पूछा, कौन खड़ा है वहाँ? हीरा बोला, मैं हूँ दादा, तुम्हारे कौड़े में आग लेने आया था। हीरा उसके कौड़े में आग लेने आया। इस जरा सी बात में होरी को भाई की आत्मीयता का परिचय मिला। गांव में और भी तो को, को, कौड़े हैं, कहीं से आग मिल जाती। हीरा उसके कौड़े में आग ले रहा है तो अपना ही समझ कर तो सारा गांव इस कौड़े में आग लेने आता था। गांव में सबसे संपन्न यही कौड़ा था, मगर हीरा का आना दूसरी बात थी। और उस दिन की लड़ाई के बाद हीरा के मन में कपट नहीं रहता, गुस्सैल है लेकिन दिल का साफ।
उसने स्नेह भरे स्वर में पूछा, तंबाकू है कि ला दूँ? नहीं, तंबाकू तो है दादा, शोभा तो आज बहुत बेहाल है। कोई दवाई नहीं खाता तो क्या किया जाए? उसे लेखे तो सारे वैद्य डॉक्टर हकीम अनाड़ी हैं। भगवान के पास जितनी अकल थी वह उसके और उसकी घरवाली के हिस्से में पड़ गई। होरी ने चिंता से कहा, यही तो बुराई है उसमें, अपने सामने किसी को गिनता नहीं है और चिढ़ने तो बीमारी में सभी हो जाते हैं। तुम्हें याद है कि नहीं, जब तुम्हें इन्फ्लुएंजा हो गया था तो दवाई उठाकर फेंक देते थे, मैं तुम्हारे दोनों हाथ पकड़ता था, तब तुम्हारी भाभी तुम्हारे मुंह में दवाई डालती थी, उस पर तुम उसे हजारों गालियाँ देते थे। हाँ दादा, भला यह बात भूल सकता हूँ? तुमने इतना ना किया होता तो तुमसे लड़ने के लिए कैसे बचा रहता। होरी को ऐसा मालूम हुआ कि हीरा का स्वर भारी हो गया था, उसका गला भी भर आया। बेटा, लड़ाई झगड़ा तो जिंदगी का धर्म है, इससे जो अपने हैं वह पराये थोड़ी हो जाते हैं। जब घर में चार आदमी रहते हैं तभी तो लड़ाई झगड़े भी होते हैं। जिसके कोई है ही नहीं उसके कौन लड़ाई करेगा। दोनों ने साथ चिलम पी। तब हीरा अपने घर गया, होरी अंदर भोजन करने चला। धनिया रोष से बोली, देखिए अपने सपूत की लीला, इतनी रात हो गई है और अभी उसे अपने सैल से छुट्टी नहीं मिली। मैं सब जानती हूँ, मुझको सारा पता मिल गया है। भोला की वह रा भोला की वह राण लड़की नहीं है झुनिया, उसी के फेर में पड़ा रहता है। होरी के कानों में इस बात की भनक पड़ी, पर उसे विश्वास न था कि गोबर बेचारा इन बातों को क्या जाने। बोला, किसने कहा तुमसे? धनिया प्रचंड हो गई। तुमसे छिपी होगी तो सभी जगह चर्चा चल रही है। यह भुग्गा बे बहत्तर घाट का पानी पिए हुए उसे उंगलियों पर नचा रही है और यह समझता है वह इस पर जान देती है। तुम उसे समझा दो, नहीं तो ऐसी वैसी बात होगी तो कहीं के ना रहोगे। होरी का दिल उमंग पर था। चुहल की सूझी धुनिया देख देखने सुनने में तो बुरी नहीं है, उसी से कर ले सगाई, ऐसी सस्ती मेहरिया और कहाँ मिल जाती है। धनिया को यह चुहल तीर सा लगा। झुनिया इस घर में आए तो मुंह झुलस दूं राण का। गोबर की चहेती है तो उसे लेकर जहाँ चाहे रहे, और जो गोबर इसी घर में आए तो वह दोनों लड़कियाँ किसके गले बांधोगे? फिर बिरादरी में तुम्हें कौन पूछेगा? कोई द्वार पर खड़ा तक तो होगा नहीं। उसे इसकी क्या परवाह। इस तरह नहीं छोड़ूंगी लाला को, मर मर के मैंने पाला है और झुनिया आकर राज करेगी, मुंह में आग डाल दूंगी। सहसा गोबर आकर घबरा सहसा गोबर आकर घबराई हुई आवाज़ में बोला, दादा सुंदरिया के क्या हो गया? क्या काले नाग ने छू लिया? वह तो पड़ी तड़प रही है। होरी चौके में जा चुका था। थाली सामने छोड़कर बाहर निकल आया और बोला, क्या असगुन मुंह से निकाले हो? अभी तो मैं देखकर आया हूँ, लेटी थी। तीनों बाहर गए। चिराग लेकर देखा सुंदरिया के मुंह में पिचकुल निकल रहा था, आंखें पथरा गई थीं, पेट फूल गया था और चारों पांव फैल गए थे। धनिया फिर सिर पीटने लगी। होरी पंडित दातादीन के पास दौड़ा। गांव में पशु चिकित्सा के वही आचार्य थे। पंडित जी सोने जा रहे थे, दौड़े हुए आए। दम के दम में सारा गांव जमा हो गया। गाय को किसी ने कुछ खिला दिया। लक्षण स्पष्ट थे, साफ विष दिया गया है। लेकिन गांव में कौन मुद्दई है जिसने विष दिया हो? ऐसी वारदात तो इस गांव में कभी हुई नहीं, लेकिन बाहर का कौन आदमी गांव में आ गया? होरी की किसी से दुश्मनी भी न थी कि उस पर संदेह किया जाए। हीरा से कुछ कहा सुनी हुई थी, मगर वह भाई भाई का झगड़ा था। सबसे ज़्यादा दुख दुखी तो हीरा ही था। धमकियां दे रहा था कि जिसने यह हत्यारों का काम किया है उसे पाए तो खून पी जाए। वह लाख गुस्सैल हो पर नीच काम तो नहीं कर सकता। आधी रात तक जमघट रहा। सभी होरी के दुख में दुखी थे और बधिक को गालियां देते थे। वह इस समय पकड़ा जा सकता था तो उसके प्राणों की कुशल न थी। जब यह हाल है तो कई कोई जानवरों को बाहर कैसे बांधेगा? अभी एक रात बिरात सभी जानवर बाहर पड़े रहते थे, किसी तरह की चिंता न थी। लेकिन अब तो एक नई विपत्ति आ खड़ी हुई थी। क्या गाय भी क्या गाय थी कि बस देखता रहे पूजने जोग। पाँच सेर के दूध कम न था, सौ सौ का एक एक बछड़ा होता। आते देर न हुई और यह वज्र गिर पड़ा। सब स, जब सब लोग अपने अपने घर चले गए तो धनिया होरी को कोसने लगी, तुम्हें कोई लाख समझाए, करोगे अपने मन की। तुम गाय खोलकर आंगन में आंगन से चले। जब तक मैं जूझती रही कि बाहर न ले जाओ, तुम्हारे दिन पतले हैं, न जाने कब क्या हो जाए। लेकिन नहीं, उसे गर्मी लग जाती है। अब तो ठंड पड़ गई है, तुम्हारा कलेजा भी ठंडा हो गया। ठाकुर मांगते थे, दे दिया होता तो एक बोझ सिर से उतर जाता और निहोरा होता, मगर यह तमाचा कैसे पड़ता। कोई बुरी बात होने वाली होती है तो पहले मती ही हर जाती है। इतने दिन मज़े से घर में बनती रही, ना गर्मी लगी ना जूड़ी आई। इतनी जल्दी सबको पहचान गई थी कि मालूम ना होता था कि बाहर से आई है। बच्चे उसके सींगों में खेलते थे, सर तक न हिलाती थी, जो कुछ नांद में डाल दो चाट पोंछ कर साफ कर देती थी। लक्ष्मी थी, अभागों के अभागों के घर क्या रहते। सोना और रूपा भी यह हलचल सुनकर जान गई थी कि और बिलख बिलख कर रो रही थी। उसकी सेवा का भार अधिकतर उन्हीं दोनों पर था। उनकी संगनी हो गई थी। दोनों खाकर उठती तो एक एक टुकड़ा रोटी अपने हाथों से खिलाती, जैसा जीभ निकालकर खा लेती थी। जब तक अपने हाथ का कौर न पा लेती खड़ी ताकती रहती। भाग्य फूट गए। गोबर और दोनों लड़कियां रो धोकर सो रही थी सो गई थी। होरी भी लेटा। धनिया उसके सिरहाने पानी का लोटा रखने आई तो होरी ने धीरे से कहा, तेरे पेट में बात पचती नहीं, कुछ सुन पाएगी तो गांव भर में ढिंढोरा पीटती फिरेगी। धनिया ने आपत्ति की, भला सुनूं, मैंने कौन सी बात पीट जी पीट दी कि यूं बदनाम कर दिया। अच्छा, तेरा संदेह किसी पर होता? मेरा संदेह तो किसी पर नहीं। कोई बाहरी आदमी था। किसी से कहेगी तो नहीं? कहूँगी नहीं तो गांव वाले मुझे गहने कैसे गड़वा देंगे? अगर किसी से कहा तो मार ही डालूंगा। मुझे मारकर सुखी ना रहोगे? अब दूसरी मेहरिया नहीं मिली जाती। जब तक हूँ तुम्हारा घर संभाले हूँ, जिस दिन मर जाऊंगी सर पर हाथ धरकर रोओगे। अभी मुझमें सारी बुराइयां ही बुराइयां हैं, तब आंखों से आंसू निकलेंगे। मेरा संदेह हीरा पर होता है। झूठ, बिल्कुल झूठ। हीरा इतना नीच नहीं, वह मुंह मुँह का ही खराब है। मैंने अपनी आंखों से देखा। सच, तेरे सिर की सौं, मैंने अपनी आंखों से देखा। कब? वही मैं शोभा को देखकर आया तो वह सुंदरिया की नांद के पास खड़ा था। मैंने पूछा, कौन है? बोला, मैं हीरा हूँ, कौड़े में से आग लेने आया था। थोड़ी देर मुझसे बात करता रहा, मुझे चिलम पिलाई, वह उधर गया, मैं भीतर आया, वही गोबर ने पुकार मचाई। मालूम होता है मैं गाँव बांध गाय बांधकर शोभा के घर आया हूँ और इसने इधर आकर कुछ खिला दिया है। शायद फिर यह देखने आया था कि मरी या नहीं। धनिया ने लंबी सांस लेकर कहा, इस तरह के होते हैं भाई, जिन्हें भाई का गला काटने में भी हिचक नहीं होती। उफ़्फ़ो, हीरा का मन इतना काला है और दाढ़ी जार को मैंने पाल पोस कर बड़ा किया। अच्छा जा, सो रहे, मगर किसी से भूल कर भी जिक्र न करना। कौन सवेरा होते ही लाला को थाने न पहुंचाऊं तो अपने असल बाप की नहीं। ये हत्यारा भाई कहने जोग है? यही भाई का काम है? वह बैरी है, पक्का बैरी, और बैरी को मारने में पाप नहीं, छोड़ने में पाप है। होरी ने धमकी दी। मैं कहने दे कह देता हूँ धनिया, अनर्थ हो जाएगा। धनिया आवेश में बोली, अनर्थ नहीं, अनर्थ का बाप हो जाएगा। मैं बिना लाला के लाला को बड़े घर भिजवाए मानूंगी नहीं। तीन साल चक्की पिसवाऊंगी। तीन साल वहाँ से छूटेगा तो हत्या लगेगी, तीरथ करना पड़ेगा, भोज देना पड़ेगा। इस धोखे में ना रहे लाला, और गवाही दिलवाऊंगी तुमसे, बेटे के सिर पर हाथ रखकर। उसने भीतर जाकर किवाड़ बंद कर लिया और होरी बाहर अपने को कोसता पड़ा रहा। जब स्वयं उसके पेट में बात ना पची तो धनिया के पेट में क्या पचेगी। अब यह चुड़ैल मानने वाली नहीं, जिद पर आ जाती है तो किसी की सुनती ही नहीं। आज उसने अपने जीवन में सबसे बड़ी भूल की। चारों ओर नीरव अंधकार छाया था। दोनों बैलों के गले की घंटियां कभी कभी बज उठती थीं। इस कदम दस कदम पर मृतक गाय पड़ी हुई थी और होरी घोर पश्चाताप में करवटें बदल रहा था। अंधकार में प्रकाश की रेखा कहीं नजर न आती थी।